नमस्कार दोस्तों, मैं CA manoj gupta स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel all about taxes पर। आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे Medical Insurance की। आओ टैक्स बचाओ सीरीज़ में हम बात करते हैं उन पेमेंट्स की, उन इन्वेस्टमेंट की जो आपके लिए टैक्स सेव करती है, आपका पैसा बचाती है। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे Medical Insurance की, किस तरह Medical Insurance आपकी हेल्थ को सिक्योर करता है, साथ ही साथ आपकी टैक्स प्लानिंग में भी हेल्प करता है और आपका जो टैक्स है उसको सेव करता है। तो ऐसे में ध्यान रखें, section 80D के तहत Medical Insurance जो आप कराते हैं, जिसका प्रीमियम आप पे करते हैं, उसकी डिडक्शन आपको मिलती है। इसके अलावा कुछ ऐसी पेमेंट्स और भी हैं जिसकी डिडक्शन आपको section 80D के तहत मिलती है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, जो section 80D की डिडक्शन है वो सिर्फ एक इंडिविजुअल और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के लिए ही अवेलेबल है। That means partnership firm, limited liability partnership firm, private limited company, limited company, अन्य किसी भी व्यक्ति के लिए section 80D की डिडक्शन अवेलेबल नहीं है। ओनली एन इंडिविजुअल और Hindu undivided family can claim deduction under section 80D। अब बात आती है कि किस किस पेमेंट की डिडक्शन मिलती है अंडर section 80D। तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पर बताया गया, deduction shall be allowed if the assessee has made payment towards medical insurance. तो अगर आप कोई भी Medical Insurance कराते हैं और उसका प्रीमियम आप पे करते हैं तो ऐसे में वह पेमेंट आपकी जो डिडक्शन के लिए अवेलेबल है। उसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई हेल्थ स्कीम है जिसके लिए आप पेमेंट्स करते हैं तो वो पेमेंट भी आपकी डिडक्शन के लिए अलाउेबल है। Preventive health checkup के लिए अगर आप पेमेंट करते हैं तो उसके लिए भी डिडक्शन आपको दी जाती है। उसके बाद यहाँ पर बताया गया individual can make a payment for wife और हस्बैंड। तो ध्यान रखें, स्पाउस के लिए भी आप जो Medical Insurance प्रीमियम पे करते हैं वो आप डिडक्शन के तौर पर क्लेम कर सकते हैं। अगर कोई हस्बैंड अपनी वाइफ के लिए Medical Insurance पे कर रहा है या फिर वाइफ जो है अपने हस्बैंड के लिए Medical Insurance प्रीमियम पे कर रही है तो ऐसे में डिडक्शन क्लेम की जा सकती है। उसके अलावा अगर आप dependent चिल्ड्रन के लिए जो है insurance प्रीमियम पे करते हैं वो भी आप डिडक्शन के तौर पर क्लेम कर सकते हैं। तो ध्यान रखें, यहाँ पर डिपेंडेंट चिल्ड्रन कहा गया है, अगर जो बच्चे हैं वो इंडिपेंडेंट हैं तो ऐसे में डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी।
Deduction shall be allowed equal to the amount paid but subject to a maximum of rupees 25,000। तो यहाँ पर जितनी भी पेमेंट आप करेंगे उतनी ही पेमेंट की आपको डिडक्शन मिलेगी, लेकिन मैक्सिमम डिडक्शन आप 25,000 रुपये तक की क्लेम कर सकते हैं। मान लीजिए आपने पेमेंट की है 15,000 रुपये की, तो आपको डिडक्शन मिलेगी 15,000 रुपये की। लेकिन अगर आपने पेमेंट की है 30,000 रुपये की, तो आपको डिडक्शन मिलेगी मैक्सिमम 25,000 रुपीज़ की। तो आपको ध्यान रखना है कि डिडक्शन आपको मैक्सिमम 25,000 रुपीज़ की मिलेगी। अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं, आपकी एज 60 ईयर या उससे ज़्यादा है, तो ऐसे में आपकी जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो 50,000 रुपीज़ कर दी जाती है। तो अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो ऐसे में आपको यह डिडक्शन मैक्सिमम 50,000 रुपीज़ तक की दी जाती है। If the individual had taken policy in the name of parents, dependent or independent, additional deduction shall be allowed to the extent of the premium paid but maximum rupees 25,000। इसका मतलब यह है कि मान लीजिए आप अपने लिए और अपनी वाइफ के लिए और अपने बच्चों के लिए Medical Insurance प्रीमियम पे करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिडक्शन मिलती है 25,000 रुपीज़ की। लेकिन अगर आप अपने parents के लिए भी Medical Insurance प्रीमियम पे करते हैं तो ऐसे में आपको एक्स्ट्रा 25,000 रुपीज़ तक की डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर मिस्टर एक्स हैं, इन्होंने अपने लिए जो है insurance प्रीमियम पे किया 35,000 रुपीज़ का और इन्होंने अपने parents के लिए insurance प्रीमियम पे किया मान लीजिए 20,000 रुपीज़ का। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि मैक्सिमम डिडक्शन जो उन्होंने अपने लिए पे की है उसमें उनको मिलेगी 25,000 और parents के लिए उन्होंने 20,000 रुपीज़ पे किए हैं तो ऐसे में यहाँ पर डिडक्शन मिलेगी 20,000 रुपीज़ की। तो टोटल डिडक्शन यहाँ पर 45,000 रुपीज़ की क्लेम की जा सकती है। तो ध्यान रखें, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी वाइफ के लिए, अपने हस्बैंड के लिए जो प्रीमियम पे किया जाएगा उस पर मैक्सिमम डिडक्शन मिलेगी 25,000 रुपीज़ की। और इसी तरह अगर आप parents के लिए पे करते हैं तो उस पर भी मैक्सिमम डिडक्शन आप 25,000 रुपीज़ की एक्स्ट्रा क्लेम कर सकते हैं। However, if the policy has been taken in the name of senior citizen, deduction shall be allowed to the extent of rupees 50,000. यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बेनिफिट और दे दिया गया कि अगर आपके जो parents हैं उनकी एज 60 ईयर्स या उससे ज़्यादा है तो ऐसे में उनको मैक्सिमम डिडक्शन जो है 50,000 रुपीज़ तक की दी जाएगी। मान लीजिए हमारे इसी एग्जाम्पल में अगर आपके जो parents हैं वो सीनियर सिटीज़न है और आप उनके लिए मान लीजिए 40,000 रुपीज़ का प्रीमियम पे करते हैं, तो यहाँ पर मैक्सिमम डिडक्शन आप अपने लिए 25,000 और parents के लिए जो आपने 40,000 रुपीज़ पे किया है 65,000 रुपीज़ की डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं, क्योंकि इन that case आपके parents सीनियर सिटीजन है और इस केस में मैक्सिमम 50,000 रुपये तक की डिडक्शन आपको मिलती है। तो यहाँ पर आप जो है 65,000 रुपीज़ की डिडक्शन क्लेम कर पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पर एक लिमिट लगाई गई कि अगर आप Preventive Health Check-up के लिए अगर पेमेंट कर रहे हैं तो ऐसे में मैक्सिमम डिडक्शन 5,000 रुपीज़ की आपको अलाउ की जाएगी for aggregate for self, spouse, dependent children and parents. सभी का टोटल मिलाकर मैक्सिमम 5,000 रुपये तक की छूट आपको दी जाएगी Preventive Health Check-up के लिए। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। उसके बाद अगर हम बात करें हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की, तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के केस में किसी भी मेंबर या कर्ता के नाम से जो है पॉलिसी ली जा सकती है और उसकी जो आप डिडक्शन क्लेम करेंगे वो भी आप similarly in case of individual जो है आपको अलाउ की जाएगी। तो अगर HUF के लिए आप डिडक्शन क्लेम कर रहे हैं तो मैक्सिमम 25,000 रुपीज़ की डिडक्शन आपको दी जाएगी, लेकिन अगर सीनियर सिटीजन है तो मैक्सिमम 50,000 रुपीज़ की डिडक्शन आप क्लेम कर सकते हैं। पेमेंट जो आपको करनी है Medical Insurance के लिए, payment should be made otherwise than in cash. आपको जो पेमेंट करनी है वो कैश में अगर आप करते हैं तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी। Other than cash, that means आप चेक के जरिए पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, तो आपको वह डिडक्शन अलाउ की जाएगी। But payment for preventive health checkup can be made in any manner. अगर आप Preventive Health Check-up के लिए पेमेंट कर रहे हैं तो वो आप कैश में भी कर सकते हैं, वो आपको अलाउ की जाएगी। लेकिन अगर आप insurance प्रीमियम पे कर रहे हैं या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी हेल्थ स्कीम में पे कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको कैश के अलावा जो है वो पेमेंट करनी होगी, that mean cheque के जरिए, नेट बैंकिंग के जरिए। In case of senior citizen, in general mediclaim policy is not issued, hence expenditure can be claimed on their medical treatment and deduction for such expenditure shall be allowed, but limit shall be the same as given above. तो ध्यान रखें, सीनियर सिटीजन के केस में जनरली जो है mediclaim पॉलिसी इशू नहीं की जाती है एक एज लिमिट के बाद, लेकिन उनके लिए जो भी आप एक्सपेंडिचर करेंगे अगर वो आपके डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है तो आप यहाँ पर जो है उसकी डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं अंडर section 80D। लेकिन ध्यान रखना है यहाँ पर भी आपको जो पेमेंट करनी होगी वो अदर देन कैश करनी होगी। कैश में अगर आप पेमेंट करेंगे तो आपको डिडक्शन अलाउ नहीं की जाएगी। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि अगर आप Medical Insurance या मेडिकल एक्सपेंसेस पे करते हैं तो ऐसे में आप कितनी डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए हमारे YouTube channel all about taxes को।